Hello everyone, welcome back to my channel dear. जो आज मैंने ये makeup look क्रिएट किया है ये है Saraswati Puja makeup look. I hope आपको पसंद आएगा डियर। ये बहुत ही Easy makeup look है और इसमें hairstyle भी बहुत ही इजी है और बहुत ही ब्यूटीफुल मेकअप और hairstyle हुआ है। तो चलिए अपने मेकअप को स्टार्ट करते हैं। मैंने एक यहाँ पर वेट टिश्यू लिया है जिसमें मैं अपना फेस अच्छे से क्लीन कर लूँगी। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे गुड वाइब्स का कुकुम्बर टोनर जो हमारे ओपन पोर्स को क्लोज़ करता है डियर। ये हमारे फेस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद मैं यहाँ पर लूँगी गुड वाइब्स का रोज़ हिप सीरम। ये सेंसिटिव प्लस ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। ये हमारी स्किन को अलग से ग्लो प्रोवाइड करता है डियर। अगेन हम गुड वाइब्स का यहाँ पर लेंगे मॉइस्चराइज़र, जो फेस क्रीम है मॉइस्चराइज़र, ये बहुत ही अच्छे से हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर देगा, जिससे हमें एक अलग ही ग्लो प्रोवाइड होगा। देखिए आप। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे डियर स्विस ब्यूटी का real makeup base highlighter primer. ये इसमें प्राइम हाइलाइटर मिक्स है इस प्राइमर में, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने फर्स्ट टाइम यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने ब्यूटी ब्लेंडर को अच्छे से वाटर में डिप करके उसका वाटर स्क्वीज़ आउट करके और अच्छे से टॉवल से मैंने पोंछ लिया है उसे, जिससे कि हमारी ब्लेंडिंग बहुत ही अच्छे से हो पाए। देखिए आप कितने अच्छे से मेरे जो प्राइमर है वो ब्लेंड हो गया है। अब मैंने यहाँ पर लिया है जॉय का अल्ट्रा लुक मेकअप फाउंडेशन। इसका कवरेज नॉर्मल है, बहुत हाई कवरेज नहीं देता डियर ये, बट ये डे मेकअप के लिए मुझे ठीक लगा। ये इस तरह से आप अपने फेस पे लगा के अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर एन वाई वे का कंसीलर लिया है डियर, जिसे मैं अपने अच्छे से जहाँ जहाँ मुझे कंसील करना है अपने फेस पे वहाँ पर मैं लगाऊंगी और ब्यूटी ब्लेंडर से इस तरह से ब्लेंड कर लूँगी डियर। ये ब्यूटी ब्लेंडर जो है ये पूना स्टोर का है। ये मुझे बहुत बहुत बेस्ट लगता है डियर। इसकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छी है, ये बहुत अच्छे से ब्लेंड करता है हमारे फेस पे। जो भी हम प्रोडक्ट लगाते हैं उसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर देता है ये। ये देखिए इस तरह से आप अपने ब्यूटी ब्लेंडर से अपने ब्लेंड कीजिए जो भी आप प्रोडक्ट को लगाते हैं, क्योंकि ब्लेंडिंग में हमें ज़्यादा टाइम देना होता है, इससे हमारा जो मेकअप बेस है वो बहुत ही फ्लॉलेस लगता है डियर। अब हम करेंगे पाउडर सेटिंग। तो मैंने यहाँ लिया है हुडा ब्यूटी का मैट कॉम्पैक्ट पाउडर। ये डे makeup look है डियर, इसलिए हम बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। ये वही कॉम्पैक्ट है डियर जो मुझे सुनीसा के ब्यूटी फाउंडेशन के साथ मिला था। ये बहुत ही अच्छा है कॉम्पैक्ट। उसके बाद हम यहाँ लेंगे मैक की 18 कलर्स की Eye shadow palette kit. उसमें से मैंने एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा शेड लिया है, जिसमें गोल्डन ग्रीन शेड मिक्स है। ये मैं पूरी अपनी आईलिड पर लगाते हुए क्रीज लाइन तक जाऊंगी डियर। ये मैंने सिर्फ एक सिंगल कलर से ही अपना आई मेकअप किया है, जो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल हुआ है। ये डे makeup look है तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। ये मैंने लोकल मार्केट से ट्वेंटी रुपीज़ का ब्लू हेवन की एक स्टिक ली थी, जो गोल्डन कलर की है। बहुत ही अच्छी है डियर ये। चलिए अब हम लगा लेते हैं मैग्नेटेड आई लैशेज़, जिसके साथ आई लाइनर भी मिलता है मैग्नेटेड आई लैशेज़ के साथ। इसका बहुत ही अच्छी आई लैशेज़ है, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ की है। मैंने अभी ये अमेज़ोन से परचेज़ की है डियर ये। इन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा डियर। तो ये बहुत बहुत अच्छी मुझे आई लैशेज़ लगी। ये फाइव पीसेस का सेट है डियर। अब मैंने यहाँ पर जो मस्कारा लिया है ये है Lakme nine to five mascara, waterproof है ये डियर। तो बहुत इजीली लग जाती है ये आई लैशेज़, बहुत अमेजिंग लगी मुझे ये वाली लैशेज़ डियर। अब मैं यहाँ पर लूँगी ब्लू हेवन का काजल। इस काजल की पिगमेंटेशन बहुत बहुत अच्छी है, ये वन टाइम में ही अच्छे से लग जाता है इस तरह से। और अब मैं अगेन मैक के 18 कलर आई शेडो पैलेट में से वही कलर पिक करके और अपनी आईलिड पे लगाऊंगी डियर। हल्के हल्के स्मच करूंगी, जिसमें कि मेरी आई जो आईज़ है वो और भी पॉपअप हो अच्छे से, देख सकते हैं आप। उसके बाद मैं यहाँ पर डियर आईब्रोज़ के लिए लूँगी draw card, eyebrows draw card जो है ये बहुत ही अमेजिंग है। जिसके आईब्रोज़ बहुत लाइट है मेरी तरह, वो ये कार्ड्स ले सकता है डियर। जिसके शेप प्रॉपर नहीं है आईब्रोज़ की, वो ये लेके अपनी शेप्स को फिल कर सकता है। और मैंने यहाँ पर स्विस ब्यूटी का ये आईब्रो पेंसिल ली है, जो कि है मेरा शेड ब्राउन। ये बहुत ही अच्छी है, ये मैंने अभी न्यू परचेज़ की है अमेज़ोन से और बहुत ही रीज़नेबल है डियर। ये सिक्सटी फाइव रुपीज़ में मुझे मिली है, बहुत रीज़नेबल है ये। देख सकते हैं आप इस तरह से अपनी आईब्रोज़ पर रख के और आपको ड्रॉ करना है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि आपको कहाँ से शेप अपनी आईब्रोज़ को देनी है, वहाँ पर रख के और इस तरह से आप ऊपर से पकड़िए और अपनी आईब्रोज़ को शेप दीजिए। ये बहुत ही अच्छा मुझे कार्ड लगा आईब्रोज़ के लिए, शेपर कार्ड कहते हैं डियर इसको। ये भी मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था, ये मुझे दो साल हो गए यूज़ करते हुए। ये देख सकते हैं आप, मैं एक स्पूली की हेल्प से इसको अपने आईब्रोज़ को सेट कर लूँगी डियर इस तरह से।
ये देखिए मेरा आई मेकअप बहुत ही ब्यूटीफुल हुआ है डियर। ये ऑरीफ्लेम की ये ऑरीफ्लेम का ये ब्रश है जिससे मैं कॉन्टोरिंग करूँगी romantic beauty professional makeup kit से। इसमें बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है जो हाइलाइटर ब्लश प्लस इसमें कॉन्टोरिंग का शेड भी है ब्राउन। हम हल्की हल्की कॉन्टोरिंग करेंगे क्योंकि ये डे makeup look है डियर। बहुत ज़्यादा हार्श नहीं लगना चाहिए हमारा मेकअप जो हम कॉन्टोरिंग करते हैं। अच्छे से कीजिए डियर। यहाँ मैं अपनी नोज़ को कॉन्टोर करना भूल गई थी, मैं बाद में करूँगी आपके सामने मेकअप इसमें वीडियो में। तो आप प्लीज़ एक साथ ही अपने जहाँ जहाँ आपको कॉन्टोरिंग करनी है एक साथ ही कर लीजिए। इस तरह से आप अपने फोरहेड को, चिन को, अपने चिक्स पे इस तरह से कॉन्टोरिंग करके, और मैं सबसे लाइट शेड जो है यहाँ पर पिंक वो पिक करूँगी और अपना ब्लश लगा इस तरह से लगाएंगे। हल्का ब्लश चाहिए डियर हमें, ये डे मेकअप है, हल्का हल्का ब्लश लगाएंगे। डियर ये मैंने स्पीड में इसलिए की हुई है अपनी वीडियो क्योंकि मेरा हर बार hairstyle जो है वो रह जाता है, लेकिन मुझे इस बार अपना hairstyle दिखाना था कि मैं इजी तरीके से आपको कैसे hairstyle दिखा सकती हूँ, इसलिए मैंने अपनी वीडियो को स्पीड में किया हुआ है डियर। अपनी नोज़ को अच्छे से कॉन्टोरिंग करके अपने फिंगर से इस तरह से उसे हल्का हल्का स्प्रेड कीजिए ताकि वो और भी ज़्यादा शार्प लगे। अब हम करेंगे हाईलाइटिंग। इसी, इसी ब्यूटी पैलेट में से हम हाईलाइटिंग करेंगे अपनी फेस की, नोज़ पे, चिक्स पे, चिन पे, लिप्स, फॉरहेड पे, जहाँ जहाँ आपको हाईलाइटिंग की नीड है ये डियर आप वहाँ वहाँ कर लीजिए। ये बहुत ही अमेजिंग हाईलाइटिंग पैलेट है। इसमें ब्लश, हाइलाइटर प्लस इसमें कॉन्टोरिंग, ये मुझे सबसे बेस्ट लगी अभी तक की। डियर अगर आपको मेरी ज्वेलरी पसंद आ रही है, आगे आप देखेंगे वीडियो में आपको साड़ी अच्छी लग रही है तो ये मीशो की है ज्वेलरी, साड़ी, और ये जो मैंने हेयर बन लगाया है ये भी मीशो का है डियर। तो अगर आप इसे लेना चाहेंगे तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप इसे चेक कर लीजिएगा। अब मैं अपने आईब्रोज़ के नीचे भी हाइलाइटर लगा रही हूँ जो कि आप देख सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक आएगा डियर इस तरह से अगर आप लगाएंगे तो।
और अब मैंने यहाँ पर ली है Dave beauty liquid lip matte lipstick है ये। इसके मैंने ट्वेल्व शेड अमेज़ोन से ही परचेज़ किए थे। अगर आप कहेंगे तो मैं पूरे ट्वेल्व शेड आपको वीडियो अलग से बना दूँगी, बट इसका ये शेड मुझे, ये शेड नहीं, मुझे सारे इसके शेड बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे लगे। मैं आपको दिखाऊँगी, एक अलग से वीडियो बना दूँगी डियर मैं इसकी। अब हम यहाँ पर एक छोटी सी जो है बिंदी लगा लेंगे और हमारा लुक यहाँ पर makeup look कंप्लीट हो गया है। अब हम अपना hairstyle बनाएंगे डियर। मैं आपको अलग से वीडियो बना के ज़रूर दूंगी डियर। ये आपको शेड बहुत पसंद आने वाले हैं और ये लिपस्टिक जो है बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में आपको मिल जाएगी। ट्वेल्व पीसेस का सेट है ये डियर। इस तरह से आप अपने पीछे जो है ऐसे बन लगाइए और इस तरह से आप टिक टक पिन से सेट कर लीजिए डियर। इस तरह से आप अपने बालों को अच्छे से कॉम करके और पीछे टिक टक पिन से सेट कर लीजिए अच्छे से। I hope dear आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ मेरी वीडियो को शेयर कर दीजिए प्लीज़ फ्रेंड। इस तरह से आप बन लगा के और एक रबड़ लगा लीजिए, कोई भी रबड़ बैंड ले सकते हैं आप। और जो बाल बचे हैं उसको इस तरह से अपने बालों के अंदर की तरफ करके आप ये जूड़ा पिन से सेट कर लीजिए डियर। बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही इजी hairstyle आपका बन के रेडी है। इसके बाद मैं लगाऊंगी इस पर एक एक्सेसरीज बन, जो कि मैंने मीशो से लिया था डियर। बहुत ही ब्यूटीफुल सा यहाँ पे hairstyle बन के तैयार है डियर। ये जो मैंने इसमें बेल्ट लगाई हुई है, ये बेल्ट मैंने डी ए वाई करके अपने आप से बनाई हुई है। ये एक्चुअली मैंने एक मीटर की लेस ख़रीदी हुई है और उसे मैंने पिन से सेट किया हुआ है इस साड़ी पे। ये मैंने इस साड़ी के लिए ही लिया था बेल्ट बनाने के लिए, तो ये मैंने खुद से बेल्ट बनाई हुई है डियर। मैंने कोई परचेज़ नहीं किया है अमेज़ोन से, लाइक मीशो से या फ्लिपकार्ट से। मैंने कहीं से इसे अलग से बेल्ट को ख़रीदा नहीं है, ये मैंने खुद बनाई है बेल्ट। ये देखिए, ये मेरा फाइनल लुक है। तो चलिए हल्का सा इसमें ट्विस्ट करते हैं, ये रॉड सेट करते हैं। रॉड सेटिंग से अपना आगे से हल्का सा बिल्कुल मैंने लुक अच्छा क्रिएट करने की कोशिश की है। I hope आपको पसंद आएगा डियर। पसंद आए थोड़ा सा भी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को प्लीज़ डियर लाइक कर दीजिएगा। ये देखिए, पूजा का बनता है तो सर पे पल्ला पल्लू लेना तो बनता ही है डियर। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। Bye bye dear.